Hello friends, welcome to A twenty four knowledge official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे RIICO की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के बारे में, इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस के बारे में और इसके सिलेक्शन प्रोसीजर के बारे में। तो फ्रेंड्स, RIICO द्वारा जो नोटिफिकेशन यहाँ पर इनवाइट की गई है रिक्रूटमेंट 2021, ये आपके वेरियस पोस्ट के लिए है, जिसके लिए आप 17 अक्टूबर 2021 से 13 नवंबर 2021 तक ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स वेरियस पोस्ट के लिए आपसे ऑनलाइन आवेदन इन्वाइट किए गए हैं। बात करेंगे इसकी डिटेल एलिजिबिलिटी कंडीशंस की। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली जो भी अपडेट्स हैं वो आपको लगातार मिल सके। साथ में फ्रेंड्स इस वैकेंसी से रिलेटेड जानकारी आपको मिल जाएगी वीडियो डिस्क्रिप्शन में jobrasta डॉट कॉम पर, वहां पर जाकर आप इसकी डिटेल्स को चेकआउट कर सकते हैं। अगर आप एप्लीकेबल हैं तो आपको अप्लाई का लिंक और जो बाकी की डिटेल्स हैं वो आपको मिल जाएंगी। बात करते हैं अब इसके डिटेल नोटिफिकेशन के बारे में। तो फ्रेंड्स ये इसका डिटेल नोटिफिकेशन है जो कि 17 अक्टूबर 2021 को जारी किया गया है, जो कि friends Rajasthan State Industrial Development and Investment Corporation Limited means RIICO की यहाँ पर नोटिफिकेशन है वेरियस पोस्ट के लिए। यहाँ पर फ्रेंड्स आपकी डिप्यूटी मैनेजर की वैकेंसी है, आपकी 8 पोस्ट रहेंगी, प्रोग्रामर की 2 वैकेंसीज हैं, असिस्टेंट साइट इंजीनियर की 49 वैकेंसीज हैं, असिस्टेंट अकाउंट्स ऑफिसर की 23 वैकेंसी है, जूनियर लीगल ऑफिसर की 16 वैकेंसी रहेंगी, जेई पावर के लिए 3 वैकेंसी है, असिस्टेंट प्रोग्रामर के लिए 2 वैकेंसीज हैं, स्टेनोग्राफर के लिए 19, ड्राफ्टमैन सिविल के लिए 15 और जूनियर असिस्टेंट के लिए 80 पोस्ट आपकी रहेंगी। ओवरऑल यहाँ पर 217 पोस्ट हैं और ये कैटेगरी वाइज आपको वैकेंसीज यहाँ पर डिवाइड कर कर बताई गई हैं। अब यहाँ पर फ्रेंड जो ये वैकेंसी है इसके लिए आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। ऑल इंडिया कैंडिडेट एप्लीकेबल है, कोई भी इसमें आवेदन कर सकता है अगर आप एप्लीकेबल हैं अप्लाई करने के लिए। यहाँ पर फ्रेंड्स आपको इसके बाद कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं, इंस्ट्रक्शंस को आप यहाँ पर रीड आउट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स अगर आप मल्टीपल पोस्ट के लिए यहाँ पर अप्लाई करना चाहते हैं तो आप मल्टीपल पोस्ट के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। आपको सेपरेटली अलग-अलग फॉर्म यहाँ पर फिल करने होंगे जिस भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं अगर आप मल्टीपल के लिए एप्लीकेबल हैं। सैलरी आपकी क्या रहेगी तो प्रोबेशन पीरियड आपका 2 साल का रहेगा। इसमें फ्रेंड्स आपकी जो फिक्स सैलरी है पर मंथ आपको यहाँ पर मिलेगी, आप सैलरी देख सकते हैं आपकी पर मंथ सैलरी क्या आपकी रहेगी। पे मैट्रिक्स आपको दिया गया है और सैलरी आपको पर मंथ दी गई है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले है डिप्यूटी मैनेजर की वैकेंसी। तो यहाँ पर फ्रेंड्स डिग्री मांगी है 60% मार्क्स के साथ और साथ में एमबीए आपके पास होना चाहिए। प्रोग्रामर की जो वैकेंसी है बीई, बीटेक, एमएससी या फिर एमई, एमटेक आपके पास इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में, कंप्यूटर साइंस या इंजीनियरिंग में या इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन में या फिर एमसीए आपके पास होना चाहिए तो ही आप एप्लीकेबल होंगे।
असिस्टेंट साइट इंजीनियर के लिए डिग्री सिविल इंजीनियरिंग में 60% मार्क्स के साथ रिक्वायर्ड है। असिस्टेंट अकाउंट ऑफिसर में बीकॉम 60% मार्क्स के साथ और साथ में फ्रेंड्स आपके पास या तो आरएससीआईटी हो या फिर ओ या उसके हायर लेवल सर्टिफिकेट आपके पास हो, कोपा आपने किया हुआ हो या फिर डीपीसीएस का सर्टिफिकेट आपके पास है, या फिर डिप्लोमा है कंप्यूटर साइंस में, कंप्यूटर एप्लीकेशन में या आईटी में, या फिर डिप्लोमा है कंप्यूटर साइंस एंड इलेक्ट्रॉनिक्स में, या फिर आईटी ट्रेनिंग सर्टिफिकेट है सीए सीएमए का, तो आप इसमें एप्लीकेबल हो जाते हैं अप्लाई करने के लिए। जेएलओ की जो वैकेंसी है तो लॉ ग्रेजुएट होना जरूरी है 55% मार्क्स के साथ, और जूनियर इंजीनियर पावर में डिग्री मांगी है इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में 60% मार्क्स के साथ। असिस्टेंट प्रोग्रामर में यहाँ पर ग्रेजुएट या हायर डिग्री आपके पास computer science, computer engineering, computer application, computer science and engineering या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन या आईटी में आपके पास होनी चाहिए, या फिर post polytechnic diploma computer application में, या फिर 3 year diploma computer science and engineering में, या फिर graduate with diploma in computer science है, या फिर फ्रेंड्स आपके पास यहाँ पर ग्रेजुएशन है और ओ या उससे हाई लेवल का कंप्यूटर सर्टिफिकेट है आपके पास ओ लेवल का, और उसके बाद यहाँ पर ग्रेजुएट अगर आप हैं computer operator and program assistant COPA या फिर डीपीसीएस का सर्टिफिकेट है, आप आवेदन कर सकते हैं। स्टेनोग्राफर की जो वैकेंसी है 12वीं क्लास पास आउट होना जरूरी है, साथ में आपके पास या तो ओ या हायर लेवल सर्टिफिकेट हो या फिर कंप्यूटर कॉन्सेप्ट सर्टिफिकेट हो एनआईएलटी द्वारा, या फिर कोपा का सर्टिफिकेट हो, डीपीसीएस का सर्टिफिकेट हो, या डिग्री डिप्लोमा या सर्टिफिकेट हो कंप्यूटर साइंस में, या फिर ट्वेल्थ में आपका यहाँ पर जो है आपके पास एज ए सब्जेक्ट कंप्यूटर हो, या फिर आपके पास डिप्लोमा हो कंप्यूटर साइंस में, या फिर आरएससीआईटी भी है तो भी आप आवेदन कर सकते हैं 12वीं क्लास के साथ। इसके बाद ड्राफ्टमैन की जो वैकेंसी है डिप्लोमा इन आर्किटेक्चर आपसे मांगा गया है, या फिर सर्टिफिकेट कोर्स ड्राफ्टमैनशिप का आपने किया हुआ है, आप आवेदन कर सकते हैं। जूनियर असिस्टेंट के लिए भी सेम आपका जो स्टेनोग्राफर में आपसे मांगा गया है सीनियर सेकेंडरी, साथ में आपके पास ओ या हाई लेवल सर्टिफिकेट, एनआईएलटी का सर्टिफिकेट, या फिर computer operator and programming assistant means COPA का सर्टिफिकेट, डिग्री डिप्लोमा या सर्टिफिकेट इन कंप्यूटर साइंस, या फिर एज ए सब्जेक्ट आपने 10+2 में पढ़ा हो, डिप्लोमा इन कंप्यूटर साइंस हो, या फिर आरएससीआईटी हो, आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए जो ये आपकी एलिजिबिलिटी है वो अगर आप फुलफिल करते हैं लास्ट डेट से पहले तो ही आप इसमें एप्लीकेबल होंगे। ऑल इंडिया कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, तो यहाँ पर इसकी कोई दिक्कत नहीं होगी। 18 से 40 साल एज क्राइटेरिया है और ये भी लास्ट डेट पर काउंट होगा। अगर आप राजस्थान के यहाँ पर रिजर्व कैंडिडेट हैं तो आपको अपर एज में छूट मिल जाती है। अगर आप अदर स्टेट कैंडिडेट हैं तो आपको जनरल में ही काउंट किया जाएगा। फॉर्म जैसे मैंने कहा 17 अक्टूबर से 13 नवंबर तक आप फिल कर सकते हैं। अब यहाँ पर अगर आप जनरल कैटेगरी में आते हैं, पोस्ट नंबर 1 से 8 तक अगर आप आवेदन करना चाहते हैं जो कि आपको यहाँ पर दिया गया है, तो इनके लिए फीस फ्रेंड्स आपकी 1000 रुपये रहेगी। ओबीसी कैंडिडेट जो है फ्रेंड्स इनके लिए 750 रुपये फ्रेंड्स फीस है, और आप S C S T candidate हैं तो पाँच सौ रुपये फीस आपको देनी होगी। पोस्ट कोड 9 और 10 के लिए फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए सात सौ रुपये फीस है जनरल ओबीसी कैंडिडेट के लिए जो कि क्रीमी लेयर में आते हैं। नॉन क्रीमी लेयर ओबीसी या एमबीसी कैंडिडेट के लिए पाँच सौ पच्चीस रुपये फीस है। PH candidate, S C S T candidate या पारिवारिक आय जिनकी 2.5 लाख से कम है उनके लिए साढ़े तीन सौ रुपये फीस आपकी रहेगी। फीस आप ऑनलाइन मोड में जमा करवाएंगे तो आप ऑनलाइन अप्लाई करते समय इस फीस को जमा करवा सकते हैं।
सिलेक्शन कैसे होने वाला है, तो सिलेक्शन यहाँ पर देखिए आपका होगा रिटन एग्जामिनेशन के बेसिस पर और प्रोफेंसी टेस्ट के बेसिस पर। तो प्रोग्रामर के लिए आपका प्रोफेंसी टेस्ट होगा और इसके अलावा यहाँ पर आपको दिया गया है असिस्टेंट प्रोग्रामर, स्टेनोग्राफर, ड्राफ्टमैन और जूनियर असिस्टेंट, इनमें आपका प्रोफेंसी टेस्ट होगा। बाकी पोस्ट के लिए आपका यहाँ पर कोई भी प्रोफेंसी टेस्ट नहीं होगा। रिटन एग्जाम का दो पार्ट है, पार्ट फर्स्ट 180 नंबर का है, सेकंड पार्ट 270 नंबर का है। ओवरऑल 450 मार्क्स का आपका सिलेक्शन प्रोसीजर होने वाला है, जिसमें आपका प्रोफेंसी टेस्ट होगा वहां पर 550 मार्क्स का आपका सिलेक्शन प्रोसीजर होगा और मिनिमम जो आपके यहाँ पर नंबर्स हैं, क्वालिफाइड नंबर्स हैं, वो आपको यहाँ पर लेके आने होंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको एग्जामिनेशन प्लान एंड सिलेबस बताया गया है, तो एनेक्सर आपको दिए गए हैं। इन एनेक्सर में आप अपना जो एग्जाम पैटर्न है, सिलेक्शन प्रोसीजर है, वो चेक कर सकते हैं। आपका एग्जाम सेंटर यहाँ बताया नहीं है, पर राजस्थान में आपका एग्जाम सेंटर कंडक्ट किया जाएगा। और इसके अलावा फीस वगैरह जो है या फिर आप कैसे फॉर्म को फिल कर सकते हैं, जल्दी ही हम इसका वीडियो अवेलेबल कराएंगे फॉर्म फिलअप अप्लाई का। और यहाँ पर बाकी की जो जानकारी है, जैसे मैंने कहा वीडियो डिस्क्रिप्शन में जाकर चेक कर सकते हैं, आपको वहाँ पर सारी डिटेल्स मिल जाती हैं। बात करते हैं फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए अब इसके स्कीम एंड सिलेबस का, तो आपको यहाँ पर एक लिंक मिल जाता है, यहाँ पर आपको स्कीम एंड सिलेबस दिए गए हैं, चाहे आप स्टेनोग्राफर के लिए या जूनियर असिस्टेंट जिसके लिए अप्लाई करना चाहें आप उसका सिलेबस चेक कर सकते हैं। अब जैसे यहाँ पर आपको दिया गया है सेक्शन ए जो कि पार्ट वन रहेगा, इसमें आपके general knowledge and general knowledge of Rajasthan से रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे, जनरल साइंस से रिलेटेड आपके क्वेश्चंस होंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर पार्ट सी आपका क्वांट से रिलेटेड है, रीजनिंग से रिलेटेड है, पार्ट डी आपका बेसिक कंप्यूटर स्किल से रिलेटेड आपका होगा। और पार्ट टू फ्रेंड्स यहाँ पर आपका जो होगा उसमें सामान्य हिंदी होगा और जनरल इंग्लिश आपसे यहाँ पर पूछा जाएगा, साथ में आपका मैथमेटिक्स यहाँ पर होगा। तो इसके बारे में आपको यहाँ पर देखिए स्कीम एंड सिलेबस दिया गया है, डिटेल सिलेबस और डिटेल स्कीम आप फ्रेंड्स वीडियो डिस्क्रिप्शन में जाकर चेक कर सकते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जूनियर असिस्टेंट टेस्ट जो है उसका प्रोफेंसी टेस्ट भी होने वाला है, तो टाइपराइटिंग आपकी हिंदी या इंग्लिश जो भी आप चूज करेंगे उसके लिए फ्रेंड्स आपको ड्यूरेशन और आपका जो मैक्सिमम मार्क्स हैं और क्वालिफाई मार्क्स हैं वो आपको दिए गए हैं। और यहाँ पर आपका स्पीड टेस्ट भी होगा और एफिशिएंसी टेस्ट भी होने वाला है। तो ये फ्रेंड्स यहाँ पर इसका एग्जाम पैटर्न रहता है और ये इसका सिलेबस यहाँ पर रहता है, किस किस टॉपिक से आपके क्वेश्चंस पूछे जाएंगे आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं। पोस्ट वाइज आप यहाँ पर डिटेल्स को चेकआउट कर सकते हैं, किस पोस्ट में किस किस क्वेश्चन से कहाँ पर किस टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जाएंगे आप वो चेक कर पाएंगे। आपका पार्ट ए एंड पार्ट टू दोनों ही सेक्शंस आपको यहाँ पर दिए गए हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पर जो आपका स्कीम एंड सिलेबस है, आपका शॉर्ट एंड टेस्ट होगा, क्योंकि स्टेनोग्राफर की वैकेंसी है तो शॉर्ट एंड टेस्ट आपका यहाँ पर होता है और ये आपको यहाँ पर क्लियर भी करना होगा, इसकी जानकारी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाती है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर सिलेबस का लिंक या फिर आप नोटिफिकेशन या फिर जो भी डिटेल्स आप चेक करना चाहें वो आप वीडियो डिस्क्रिप्शन में jobrasta डॉट कॉम पर जाकर चेक कर सकते हैं। अगर आप एप्लीकेबल हैं, एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है और आप चाहते हैं ऐसे ही अपडेट्स आपको लगातार मिल सके तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last thanks for watching.